वापसी हो तो ऐसी हो। लगभग चार महीने तक क्रिकेट से दूर रहने के बाद भारत के स्टार ऑलराउंडर hardik Pandya ने ग्राउंड पर आते ही अपने प्रदर्शन से आग लगा दी है। फील्डर तो वो पहले ही कमाल के थे और उनके हिटिंग एबिलिटी पर भी कोई शक नहीं था, लेकिन आईपीएल के पंद्रहवें सीजन में गुजरात टाइटंस के कप्तान Pandya का एक नया रूप देखने को मिला है। जिम्मेदारी मिलने पर hardik Pandya एक बड़ी पारी भी खेल सकते हैं और जरूरत पड़ने पर गेंद से भी एक मैच विनर साबित हो सकते हैं। ये उन्होंने अब तक पांच मुकाबलों में दर्शा दिया है और कहीं ना कहीं आने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए अपना मजबूत दावा ठोक दिया है। इसके पीछे की वजह है hardik Pandya का ये करिश्माई प्रदर्शन जो उनके तरफ से देखने को मिला है। hardik Pandya हर मैच के बाद बेहतर ही होते जा रहे हैं, चाहे कोई भी सिचुएशन हो, बल्ले और गेंद दोनों से ही खुद जिम्मेदारी लेकर अपनी टीम को जीत दिलाने में अहम भूमिका अदा कर रहे हैं। अगर बल्लेबाजी की बात करें तो इस पूरे सीजन hardik Pandya ने चार नंबर पर बल्लेबाजी करी है और हर मुकाबले में अपनी अलग छाप छोड़ने में सफल हुए हैं। अब तक खेले गए पांच मुकाबलों में इस स्टार ऑलराउंडर ने छिहत्तर की एवरेज और एक सौ छत्तीस दशमलव पाँच तीन के स्ट्राइक रेट से दो सौ अट्ठाईस रन बनाए हैं और इस दौरान ये खिलाड़ी दो बार नाबाद रहा है। वहीं Rajasthan Royals जैसी मजबूत गेंदबाजी यूनिट के सामने hardik Pandya ने मुश्किल हालातों में आकर जिम्मेदारी संभाली और सत्तासी रनों की कप्तानी पारी खेलकर अंत तक नाबाद रहे। और दोस्तों आपको बता दें कि इस सीजन हार्दिक दो लगातार अर्धशतक लगाकर इतिहास भी रच चुके हैं। इससे पहले कभी भी hardik Pandya back to back fifty जड़ने में सफल नहीं हुए थे, लेकिन इस बार लगता है कि hardik Pandya का बतौर बल्लेबाज एक सुपरहिट कहानी देखने को मिल रही है। बल्ले के अलावा गेंद से भी हार्दिक ने मुकाबले पलटे हैं। दाएं हाथ के इस तेज गेंदबाज ने पांच मैचों में चार विकेट झटके हैं, लेकिन खास बात यह है कि hardik Pandya ने पावर प्ले और डेथ के मुश्किल ओवर्स में खुद गेंदबाजी करने की जिम्मेदारी उठाई और कई मुकाबलों में अपनी टीम को शुरुआती सफलता भी दिला चुके हैं। हर मैच में एक सौ चालीस से ऊपर की गति से भी गेंदबाजी कराते हुए नजर आए हैं। ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि hardik Pandya 2.0 का जलवा हमें बहुत जल्द अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भी देखने को मिलेगा और इसमें कोई शक नहीं है कि मौजूदा फॉर्म को देखते हुए hardik Pandya को वापस से ब्लू जर्सी में पूरा भारत खेलते हुए देखेगा। वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या hardik Pandya 2022 T twenty world cup के लिए भारतीय टीम में शामिल किए जाएंगे या नहीं? अपने जवाब हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और क्रिकेट की जुड़ी सभी खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे YouTube channel cricket in India को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।